Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 6th of September 2021. तो गाइज आज है तारीख 6 सितंबर 2021 और है मंडे। आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नाउ बढ़ते हैं आगे, एक बार नज़र मार लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल्स का डिस्कशन करना है हम लोग को आज के इस वीडियो में। सबसे पहले आर्टिकल में हम बात करने वाले हैं ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन के ऊपर। जानेंगे ग्राउंड वाटर क्या होता है। आज के इस वीडियो में आपको बहुत सारी नई नई बातें जानने को मिलने वाली हैं जो कि आज से पहले आपको नहीं पता होंगी। तो हम लोग सीखेंगे ग्राउंड कंजर्वेशन क्या है, ये क्यों है चर्चा में, अच्छे से सारे आर्टिकल्स को कवर करने वाले हैं। बाय the way मैं आपको बता दूं, ये जो Daily Current Affairs का वीडियो है ये डेली बेसिस पर मॉर्निंग में पाँच बजे अपलोड हो जाता है और ये आपके यूपीएससी और स्टेट पीएससी एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होता है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग जो भी आर्टिकल डिस्कस करते हैं उसको बहुत ज़्यादा डिटेल में कवर करते हैं प्रीलिम्स और मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद आज हम लोग सेकंड आर्टिकल में बात करेंगे लोन गारंटी स्कीम के बारे में, क्योंकि आज के टाइम पर यहाँ पे हमारी फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा एक ये स्कीम अनाउंस करी गई है। तो इसके बारे में डिस्कशन होगा, कितना अमाउंट दिया जा रहा है, कौन से सेक्टर के लिए अमाउंट दिया जा रहा है। खासकर बोला गया है ऐसे सेक्टर जो कि कोविड से अफेक्टेड हैं उनके लिए यहाँ पर ये स्कीम लाई गई है। तो काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे। Then उसके बाद थर्ड आर्टिकल बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। यहाँ पे हम लोग समझेंगे फुकुतोकू ओकानोबा वॉल्केनो के बारे में। जापान के अंदर ये वॉल्केनो इरप्ट हुआ है। आपने नॉर्मल वॉल्केनो के बारे में समझा होगा, ठीक है, नॉर्मल जो वॉल्केनो है उनके इरप्शन के बारे में आपको पता होगा, लेकिन आपने क्या सबमरीन वॉल्केनो के बारे में सुना है? तो हम लोग इसके बारे में जानेंगे क्या होते हैं ये सबमरीन वॉल्केनो, क्या इनका क्लासिफिकेशन है, कहाँ से कहाँ तक पाए जाते हैं। बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें आपको यहाँ पर जानने को मिलने वाली है। साथ ही साथ वॉल्केनो के रिगार्डिंग भी आपको बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। उसके बाद यहाँ पे एक आर्टिकल है लाथाम स्नाइप करके, यहाँ पर एक बर्ड है, तो ये काफ़ी हद तक एक्सटिंक्शन में देखने को मिलेगी, इसके बारे में चर्चा होगी। ये बर्ड कौन सी है, कहाँ पर पाई जाती है, बहुत सारी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पर आपको जानने को मिलने वाले हैं। Then उसके बाद यहाँ पर एक आर्टिकल में चर्चा हो रही है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़बरदस्त है ये, international fund for agricultural development के बारे में आपको दिखाऊंगा ये क्यों है चर्चा में और ये डेवलपमेंट फंड ये क्या है एग्जैक्टली, इसके बारे में हम लोग काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर करने वाले हैं। फिर उसके बाद एट the last हम लोग बात करने वाले हैं rules for taxing contributions to EPF. बहुत ज़बरदस्त आर्टिकल है इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से। आपको मालूम होगा जो एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड होता है, नहीं पता तो मैं आपको बताऊंगा ये फंड कौन से होते हैं। तो एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड के अंदर जो पैसा जमा किया गया है उसके लिए नए रूल्स आए। अब पैसा आप जमा करोगे तो कुछ अमाउंट पर जो इंटरेस्ट मिलता है तो उस इंटरेस्ट पर सरकार टैक्स काटेगी, तो इसके बारे में डिस्कशन होगा। काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आपको जानने को मिलेंगी। बाय the way आगे बढ़ते हैं। तो गाइज आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप लोग इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और यह है मेरी Instagram ID Deepak Yadav education, यहां पर जाकर मुझे फॉलो कर लेना, अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे आप लोग यहां पर पूछ पाओगे। बाय the way दोनों ही चीज़ों का जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाकर आप दोनों ही जगह पर मुझसे जुड़ सकते हो। फटाफट एक बार अपना रिविजन कर लेते हैं, जो भी हमने करंट अफेयर कल डिस्कस किया था तो उसका एक फटाफट से हम लोग एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं, क्योंकि आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है कि पिछले करंट अफेयर का रिवीजन करवा दिया करो। तो यहाँ पर कल हमने डिस्कस किया था अपने पहले आर्टिकल में state of the world trees report करके। तो जो बीसीजीआई है, सबसे पहले तो आपको इसकी फुल फॉर्म बतानी है, बीसीजीआई की फुल फॉर्म क्या है। इसने एक रिपोर्ट जारी करी थी और बताया कि दुनिया भर में जो ट्री हैं इनमें लगभग तीस परसेंट जो पेड़ों की प्रजातियां हैं वो काफ़ी हद तक खतरे में है, वो खत्म होती हुई नजर आ रही है, उनको प्रोटेक्शन देने की ज़रूरत है। मैं आपसे यहाँ पर एक क्वेश्चन और पूछना चाहूँगा, वो क्वेश्चन ये है कि इनके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज़, जो कि मैंने आपको कल बताई थी, कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं जहाँ पर ये ट्रीज़ को लेकर सबसे ज़्यादा खतरा देखने को मिला है, ये भी ज़रा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। उसके बाद कल हमने डिस्कस किया था एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल दुरंद लाइन के बारे में। तो ये जो दुरंद लाइन है ये अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में देखने को मिलेगी। मैंने एक एक डिटेल कवर करा था कल दुरंद लाइन के बारे में, आपको पूरा इसका हिस्ट्री प्लस प्रेजेंट सब कुछ कवर किया था, क्या इशू चल रहा है वो सब भी हम लोगों ने देखा था। तो आप लोगों से क्वेश्चन यह है, ये दुरंद लाइन कितने किलोमीटर की है, ये नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। प्लस यहाँ पर इस दुरंद लाइन को एक तरीके से यहाँ पर लाने का क्या कॉन्सेप्ट था, ये भी नीचे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है, कल ही मैंने आपको समझाया है। उसके बाद कल हमने डिस्कस किया लद्दाख के अंदर एक स्टेट एनिमल और स्टेट बर्ड को चूज कर लिया गया है। अब यहाँ पर एक तरीके से लद्दाख के अंदर स्टेट एनिमल होगा और स्टेट बर्ड होगी। कल हमने डिस्कशन किया था स्टेट एनिमल भी और स्टेट बर्ड भी कौन कौन से हैं ये, तो नीचे कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देने की भी कोशिश ज़रूर करना। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, वन डे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। आपको मालूम होगा कल ईपीएफओ का एग्जाम था, ठीक है, तो वो जो एग्जाम था ईपीएफओ का, वहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन आए थे, लेकिन बेसिक वाले क्वेश्चन आए थे, ठीक है। आप लोगों ने पेपर देखा होगा तो, और आप लोग द हिंदू वाला वीडियो देखते हो, ठीक है, Daily Current Affairs वाले वीडियो में इतनी डिटेलिंग में थोड़ा टाइम पहले ही लेकर आया हूँ, काफ़ी डिटेल में हम लोग कवर कर रहे हैं आर्टिकल्स को, वो थोड़े टाइम पहले से कर रहे हैं। अदरवाइज द हिंदू के वीडियो में हम लोग सारी चीज़ों को डिटेल में कवर करते हैं। तो कल ईपीएफओ को एग्जाम में एनजीटी को लेकर क्वेश्चन आया, पराक्रम दिवस को लेकर क्वेश्चन आया, मतलब आठ दस क्वेश्चन तो ऐसे थे जो कि डायरेक्टली आपको टेलीग्राम पर नोट्स मिले हुए हैं, वहां से फटाफट यहाँ पे आपको अगर वो पता हो तो एग्जैक्टली आप उनको सॉल्व कर पाओगे। ऐसे कुछ क्वेश्चंस यहाँ पर देखने को मिले थे, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे अगले आर्टिकल में। कल हमने कल डिस्कशन किया था जो वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन है, इसने एक रिपोर्ट पब्लिश करी थी, वो थी report on a weather disaster. Okay, अब यहाँ पर क्या है कि वेदर डिजास्टर बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, पिछले पचास सालों में वेदर डिजास्टर की वजह से मिलियंस ऑफ लोगों की जान गई है, इस रिपोर्ट ने बताया था। उसके बाद हमने कल डिस्कशन किया था, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल था ये ई I L P platform के बारे में, मतलब इनर लाइन परमिट प्लेटफॉर्म के बारे में। तो मणिपुर की सरकार ने इनर लाइन परमिट प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है। तो यहाँ से मैं आपसे क्वेश्चन ये पूछना चाहूँगा, ये inner line permit inner line permit क्या होता है एग्जैक्टली, ये नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, कल मैंने डिटेल में कवर किया था। उसके बाद हमने डिस्कशन किया था मेघालय के रिवर उमगोत के बारे में। तो रिवर उमगोत को एक और नाम से जाना जाता है, वो क्या नाम है नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। रिवर ये जो उमगोत है ये बहुत ज़्यादा साफ रिवर है, एशिया की one of the cleanest river इसको बोला जाता है। ओके, ना अब बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन। आज का जो सबसे पहला आर्टिकल होने वाला है वो होगा एनवायरनमेंट पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट, और आई होप गाइस आप सभी लोगों को मालूम होगा ये जो एनवायरनमेंट सेक्शन है वो आपका सिलेबस के अंदर जीएस पेपर थ्री के अंदर स्टैंड करता है। यहाँ पे आर्टिकल में बात हो रही है ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन को करके, एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है, यहाँ पे आप देख पाओगे डाउन टू अर्थ के अंदर। Down to earth by the way one of the most important source है आपकी यूपीएससी एग्जाम के लिए, ठीक है, और स्टेट पीएससी के लिए। तो करंट अफेयर में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है डाउन टू अर्थ। तो यहाँ पे हम लोग बात करेंगे ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन एग्जैक्टली क्या होता है और भी वेरियस चीजें आपको यहाँ पर जानने को मिलने वाली है। प्रीलिम्स प्लस मेन्स दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल हिट होगा। न्यूज में क्यों है? यहाँ पे एक आर्टिकल में बताया गया इंडिया जो है आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है किसके ऊपर, ग्राउंड वाटर के ऊपर, ठीक है। आज के टाइम पर क्या हो रहा है, जो भी हम लोग एग्रीकल्चर के अंदर सिंचाई कर रहे हैं, इरिगेशन कर रहे हैं, पानी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो वो सब पानी कहाँ से ले रहे हैं, फटाफट हम लोग ग्राउंड वाटर से निकालते हैं। और इससे क्या हो रहा है, जो हमारा ग्राउंड वाटर है वो डिप्लीट हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है। ग्राउंड वाटर को कंजर्व करने की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर आज के टाइम पर ज़रूरत देखने को मिलेगी, तो इसी को लेकर चर्चा की गई। साथ ही साथ यहाँ पर एक और स्टेटमेंट दिया गया है, लगभग सत्तर परसेंट का जो आज के टाइम पर भारत के अंदर फूड का प्रोडक्शन हो रहा है, जो भी यहाँ पर फूड को उगाया जा रहा है वो सब इरिगेशन वेल्स के थ्रू उगाया जा रहा है, ठीक है। इरिगेशन करा जाता है, जो भी यहाँ पर कुएं हैं उनके थ्रू यहाँ पर सिंचाई की जाती है और वो सब यहाँ पर ग्राउंड वाटर के अंडर में आता है। तो ग्राउंड वाटर यहाँ पर एक तरीके से कम होता हुआ नजर आएगा। हमारा भारत बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है ग्राउंड वाटर के ऊपर। इसी चीज़ को लेकर बोला गया जो ग्राउंड वाटर के ऊपर इंडिया की ओवर डिपेंडेंस है, ये डिपेंडेंस काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, इसकी वजह से ग्राउंड वाटर क्राइसिस आज के टाइम पर हम लोगों को देखने को मिलेंगे। अब ज़रूरत इसी चीज़ को लेकर है कि हम लोग ग्राउंड वाटर को कंजर्व करें, ग्राउंड वाटर को प्रोटेक्ट करें। ओके, अब यहाँ पे हम लोग सबसे पहले समझेंगे ग्राउंड वाटर एग्जैक्टली क्या होता है, उसके बाद ही आप लोग चीज़ों को अच्छे से आगे कनेक्ट कर पाओगे। तो यहाँ पे एक सिंपल सी डेफिनेशन है तीन लाइन के अंदर, ground water is the water that seeps through rocks and soil and is stored below the ground. यहाँ पे ग्राउंड वाटर आप नाम से समझ गए होंगे, जो ग्राउंड के अंदर पाया जाएगा। मान लो ये ग्राउंड है, ठीक है। अब यहाँ पर इसके अंदर आपको छोटे छोटे ये कंकड़ दिख रहे होंगे, ठीक है, ये कंकड़ हैं, ठीक है। यहाँ पे बोला गया है जो रॉक्स है ना, एक तरीके से ये रॉक इस पानी को निकालते हैं, इन रॉक्स के बीच में आपको ये पानी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये पानी यहाँ पर स्थिर, स्थिर होता है। फिर उसके बाद और कहाँ होता है, तो आपको ध्यान देना है रॉक्स हो गई या फिर जो मिट्टी हो गई, सॉइल के बीच में पानी देखने को मिलता है। जो भी पानी ग्राउंड के नीचे है, ग्राउंड के नीचे छोटे छोटे रॉक्स भी हैं, उनके बीच में पानी होगा, मिट्टी हो गई, मिट्टी के बीच में पानी होगा, वो सब यहाँ पर ग्राउंड वाटर के अंदर आता है। और ये जो छोटी छोटी रॉक होती है ना, जहाँ पर ग्राउंड वाटर स्टोर करा गया है, ठीक है, मतलब इस तरीके से ग्राउंड वाटर स्टोर है, उन छोटी छोटी रॉक्स को हम लोग बोलते हैं एक्वीफर। आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन बन सकता है एक इंपॉर्टेंट प्रीलिम्स के तरह पर, तो आपको ध्यान रखना है। जो छोटी छोटी रॉक्स होती हैं जहाँ पर ग्राउंड वाटर स्टोर है उसको हम लोग एक्वीफर बोलते हैं। ओके, नाउ अब हम लोग समझेंगे इसके बारे में। तो यूनेस्को के द्वारा एक रिपोर्ट जारी करी है, वो रिपोर्ट है वर्ल्ड वाटर डेवलपमेंट रिपोर्ट 2018 की, जिसमें बात करी गई है इंडिया एक लार्जेस्ट एक्सट्रैक्टर है ग्राउंड वाटर का, मतलब जो ये ग्राउंड वाटर है, ज़मीन के अंदर पानी पाया जा रहा है, दुनिया भर में सबसे ज़्यादा उस पानी को निकालने वाली कंट्री वो इंडिया है, ऐसा यहाँ पर इस रिपोर्ट ने बताया।
साथ ही साथ इंडिया लगभग यहाँ पर बहुत तेज़ी से जो कुएं होते हैं, वेल होते हैं, उनका कंस्ट्रक्शन कर रहा है। कुएं के थ्रू ही तो यहाँ पे ग्राउंड वाटर को निकाला जाता है, ठीक है, ज़मीन का पानी निकाला जा रहा है कुएं का यूज़ करके। अब ये जो वेल्स हैं इनका बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन हो रहा है। इनफैक्ट एक डेटा ये बोलता है लगभग रोज़ाना हंड्रेड्स ऑफ वेल्स जो है यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किए जा रहे हैं हर रोज़, और बहुत सारे वेल तो ऐसे पड़े हैं जो कि सूख गए हैं। तो ये चीज़ हम लोग को देखने को मिल रही है। उसके बाद यहाँ पर चलो ये चीज़ अलग हो गई, हालांकि जो कॉन्ट्रीब्यूशन है ग्राउंड वाटर का वो हमारे जीडीपी के अंदर हमने अभी तक मेजर ही नहीं किया है, ऐसा भी बोला गया। उसके साथ साथ यहाँ पर बोला गया कि आज के टाइम पर जो डेटा है वो लगभग 230 billion metre cube of ground water हम लोग हर साल निकालते हैं और एग्रीकल्चर के पर्पज़ के लिए हम लोग निकालते हैं। तो कहीं ना कहीं इससे क्या हो रहा है, जो हमारा ग्राउंड वाटर वो डिप्लीट हो रहा है, कम हो रहा है। तो यहाँ पे सिंपल सा मुद्दा ये निकल कर आता है, हम लोग ग्राउंड वाटर का ज़्यादातर इस्तेमाल कर रहे हैं। क्वेश्चन यहाँ पर ये उठता है, ग्राउंड वाटर कम हो रहा है, इसके पीछे के मेन कारण क्या क्या हो सकते हैं। ये तो हम लोगों ने देख लिया कि हम लोग यहाँ पर ग्राउंड वाटर का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। सबसे पहली बात, डिमांड काफ़ी हद तक इंक्रीज हो चुकी है। इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए हमें ग्राउंड वाटर चाहिए, डोमेस्टिक पर्पज़ के लिए चाहिए, अपने घर के पर्पज़ के लिए, इंडस्ट्रियल पर्पज़ के लिए, एग्रीकल्चर नीड के लिए, तो हर जगह पर यहाँ पे भारत के अंदर ग्राउंड वाटर इस्तेमाल होता हुआ नजर आएगा। उसके बाद स्टोरेज फैसिलिटीज़ है नहीं, जो कि आप लोग यहाँ पर रेनफॉल या फिर मतलब जो भी चीज़ें हैं यहाँ पे पानी को स्टोर कर पा, पर कर पाते नहीं हो, तो उसकी वजह से भी यहाँ पर आपको ग्राउंड वाटर का यूज़ करना पड़ता है और यहाँ पे ग्राउंड वाटर के अंदर डिप्लीशन देखने को मिलेगा। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट ये रीज़न है वो है ग्रीन रिवॉल्यूशन। आज के टाइम पर ग्रीन रिवॉल्यूशन आया हुआ है। क्या हो रहा है, एग्रीकल्चर सेक्टर काफ़ी बेहतरीन तरीके से ग्रो हो रहा है। अब यहाँ पर बहुत सारी क्रॉप्स उगाई जाती हैं, फसल उगाई जाती हैं, और वो फसल क्या है, वो इंटेंसिव वाटर के ऊपर डिपेंडेंट है, मतलब भारी भरकम पानी चाहिए इनको, उसके बाद ये फसल उग कर आएंगी। अब यहाँ पे भारी भरकम पानी चाहिए तो उसके इरिगेशन के लिए क्या है, यहाँ पर पानी निकाला जाता है ग्राउंड वाटर से। तो अगेन एक वन ऑफ द मेन कारण ये भी हो गया कि ग्राउंड वाटर डिप्लीट हो रहा है और यहाँ पर ग्राउंड वाटर का ज़्यादा इस्तेमाल होता हुआ नजर आएगा एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर। उसके बाद बहुत सारी सब्सिडीज दी जा रही हैं, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड किया जा रहा है, हाई मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जा रहा है वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स के लिए, मतलब ऐसी फसलें जिनमें पानी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है उन क्रॉप्स पे सब्सिडी मिल रही है, ठीक है, फार्मर को कहीं ना कहीं बेनिफिट हो रहा है, तो यहाँ पर उन्हीं क्रॉप्स को उगाया जा रहा है और उसके थ्रू ग्राउंड वाटर का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो ये भी एक कारण है। उसके साथ साथ ग्राउंड वाटर को लेकर कोई भी रेगुलेशंस अच्छे से है नहीं हमारे पास। उसके बाद पोल्यूशन वगैरह बहुत हो रहा है, आप कह सकते हो ग्राउंड वाटर आज के टाइम पर काफ़ी हद तक पॉल्यूटेड देखने को मिलेगा, डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, पेड़ की कटाई हो रही है और एग्रीकल्चर के अंदर सही से मेथड इस्तेमाल नहीं हो रहे हैं, केमिकल निकल कर आ रहा है इंडस्ट्री से, सफा साफ सफाई है नहीं, उसकी वजह से ग्राउंड वाटर बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड हो रहा है और आप कह सकते हो वो फिर ग्राउंड वाटर यूजेबल नहीं है, उसको यूज़ नहीं कर सकते हम लोग। तो ये सारे रीजंस आपको देखने को मिल जाएंगे in the depletion of ground water. अब यहाँ पे क्वेश्चन ये है, क्या हमारी सरकार कोई इनिशिएटिव नहीं उठा रही है, कोई कदम नहीं उठा रही है इस ग्राउंड वाटर को कंजर्व करने के लिए? तो बिल्कुल गवर्नमेंट के बहुत सारे इनिशिएटिव्स है ग्राउंड वाटर कंजर्वेशन के लिए। एक है अटल भूजल योजना और दूसरा है national aquifer mapping and management programme. तो आप एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो, क्योंकि मैं हर आर्टिकल में कोशिश ये करता हूँ कि गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स भी लेकर आऊँ कि गवर्नमेंट क्या कदम उठा रही है इस चीज़ को लेकर।
ओके, बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल सेकंड आर्टिकल होने वाला इकोनॉमी पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट और यूपीएससी सिलेबस के अंदर इकोनॉमी अगेन आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर चर्चा हो रही है लोन गारंटी स्कीम के बारे में। तो लोन गारंटी स्कीम दी गई है एक तरीके से कोविड अफेक्टेड सेक्टर्स के लिए। आर्टिकल कहाँ से लिया गया है, तो ये आर्टिकल है पीआईबी का, as you can see here, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने यहाँ पर इस आर्टिकल को रिलीज किया है, तो एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे आर्टिकल माना जाएगा क्योंकि गवर्नमेंट डायरेक्टली वहाँ पर चीज़ों को अनाउंस करती है। तो न्यूज़ में क्या है, क्योंकि हाल ही में हमारी फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा कि जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं आपको क्या करना है, पचास हजार करोड़ रुपए का लोन गारंटी स्कीम देना है। अब कौन से एरियाज को, जो कोविड अफेक्टेड सेक्टर है, मतलब कोविड की वजह से वो सेक्टर्स बर्बाद हो चुके हैं, उनको यहाँ पर ये पैसा प्रोवाइड करवाना है, खासकर नॉन मेट्रोज वाले सिटीज़ के अंदर, ठीक है। मेट्रो सिटीज़ नहीं, जैसे दिल्ली वगैरह हो गया, इनमें नहीं, ठीक है। जो नॉन मेट्रो सिटीज़ है काफ़ी पिछड़ी पिछड़ी हुई है और हालत बुरी है उन सिटीज़ की, तो वहाँ पर उन एरियाज़ के अंदर आप कह सकते हो ये स्कीम देने की, एक स्कीम को लॉन्च करने की बात की गई है। अब इस स्कीम का मेन मकसद क्या है, इसको हम लोग समझना है क्योंकि यही सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पर ये जो एक तरीके से लोन गारंटी स्कीम है, इसका मेन मकसद है जो मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बूस्टअप करना, मेडिकल सेक्टर को और ज़्यादा बढ़ाना, और हमारे कंट्री के अंदर हेल्थ सेक्टर हमारा काफ़ी कमज़ोर भी है, तो हेल्थ सेक्टर को और ज़्यादा बढ़ाने की हमें काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत भी है, तो हेल्थ सेक्टर को बढ़ाने में ये मदद करता है, आपको ध्यान रखना है। ये जो स्कीम है इसको अप्रूव की गई थी हमारे सरकार के द्वारा जून 2021 के अंदर। अभी जो जून का महीना निकला है तभी इस स्कीम को अप्रूव कर दिया गया था। अब यहाँ पर जो बैंक है वो लोन्स प्रोवाइड करवाएंगे हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। अगर कोई भी यहाँ पर आप कह सकते हो प्राइवेट इंडिविजुअल या यहाँ पर हॉस्पिटल्स हैं, ठीक है, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स है, उनको यहाँ पर पैसा चाहिए अपने हॉस्पिटल एक तरीके से नया हॉस्पिटल बनाने के लिए या फिर अपने हॉस्पिटल को एक्सपेंड करने के लिए, तो वो लोग यहाँ से लोन उठा सकते हैं। और उस लोन का जो इंटरेस्ट, ऑब्वियस सी बात है लोन है तो ऑब्वियस सी बात है इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। जो इंटरेस्ट है वो यहाँ पर कम से कम इंटरेस्ट रहने वाला है, ऐसा बोला। उसके साथ साथ यहाँ पर ये जो लोन है गारंटी देगा पचास परसेंट की ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट के लिए और पिछहत्तर परसेंट की गारंटी देगा ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट के लिए। क्वेश्चन यह है ये ब्राउनफील्ड और ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट क्या होते हैं, तो बहुत ही सिंपल शब्दों में आपको बताता हूं। ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट वो होते हैं कौन से, जो ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट होते हैं इनमें एक चीज़ होती है कि आप कह सकते हो कि यहाँ पर पहले से ही काम हो गया है और इसको एक तरीके से वापस से मान लो कि जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया, एक एग्जाम्पल ये दिया था कि एक हॉस्पिटल मान लो एक एक बंदा ये है, एक प्राइवेट सेक्टर ये है, इसको हॉस्पिटल बनाना है, ये लोन लेने गया है, और एक प्राइवेट सेक्टर ये है, इसको हॉस्पिटल, इसका ऑलरेडी पहले से हॉस्पिटल है, इसको एक्सपेंड करना है, ये लोन लेने गया है। तो जो ब्राउनफील्ड प्रोजेक्ट है ना वो इस कैटेगरी में आएगा, मतलब इसका पहले से ही हॉस्पिटल है, इसको बस खाली इसको अपडेट करना है, इस हॉस्पिटल को थोड़ा सा एक्सपेंड करना है, तो ये है ब्राउनफील्ड। और ग्रीनफील्ड क्या है, इसको शुरू से ही जड़ से यहाँ पर नया प्रोजेक्ट डेवलप करना है, उसको हम लोग बोलते हैं ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट। तो दोनों ही सेक्टर के अंदर ये लोन प्रोवाइड किया जा रहा है, आपको ध्यान रखना है। अब इस लोन के बेनिफिट्स क्या होने वाले हैं, तो बेनिफिट्स होंगे, देखो ऑब्वियस सी बात है, जब हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर पैसा लगाया जाएगा तो कहीं ना कहीं एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी इंक्रीज होंगी, लोगों को जॉब्स मिलना चालू होंगी, ठीक है।
लोगों को यहाँ पर रोजगार मिलना चालू होगा। तो ये चीज़ें हम लोग को एक्सपेक्टेड बेनिफिट के अंदर देखने को मिलेगा। उसके बाद ये जो स्कीम है बेसिकली इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये भी होने वाला है कि यहाँ पर एक तरीके से बैंक से पैसा लिया जा रहा है, कहीं और दूस-, दूसरी जगह से उधार नहीं लिया जा रहा है, प्लस बहुत कम मात्रा में जो ब्याज है वो देना पड़ेगा, लोएस्ट रेट ऑफ इंटरेस्ट पर यहाँ पर पैसा मिल रहा है, तो इसका एक फ़ायदा ये भी है। प्लस एलिजिबल कौन कौन है, देखो यहाँ पर हर एक एलिजिबल है इस लोन के लिए। लगभग 31 मार्च 2022 तक ये लोन दिया जाएगा, अदरवाइज यहाँ पे जो 50,000 करोड़ रुपए हैं इतने जब तक यहाँ पर सैंक्शन नहीं कर दिए जाते तब तक लोन दिया जाएगा। ओके, तो 50,000 करोड़ रुपए अनाउंस करे गए हैं किसके लिए, जो हमारा हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके लिए। आगे बढ़ेंगे, अगला आर्टिकल एनवायरमेंट पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है और एनवायरमेंट अगेन आता है जीएस पेपर 3 के अंदर। आर्टिकल जबरदस्त है, यहाँ पे चर्चा हो रही है जापान के अंदर एक वॉल्केनो है जिसका नाम है फुकुतोकू ओकानोबा वॉल्केनो। ये एक तरीके से सबमरीन वॉल्केनो है। सबमरीन वॉल्केनो कौन से होते हैं? पानी के अंदर होते हैं। अब यहाँ पर कुछ इस प्रकार से एक इमेजेस निकल कर आई हैं क्योंकि ये वॉल्केनो हो चुका है एरप्ट। यहाँ पे आप देख पाओगे रिसेंटली ये जो वॉल्केनो है सबमरीन वॉल्केनो, ये एक्सप्लोड हो चुका है पैसिफिक ओशन के अंदर जापान से थोड़ी दूरी पर। एक अर्थक्वेक आया था जिसकी वजह से ये सब कुछ हम लोगों को देखने को मिला। आर्टिकल डाउन टू अर्थ का है और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। देखो यहाँ पे आर्टिकल आपका जीएस पेपर 3 एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से तो है ही इंपॉर्टेंट, लेकिन इससे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो जीएस पेपर 1 ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ओके, मैं आपको लोकेशन दिखा देता हूँ वोल्केनो एग्जैक्टली कहाँ पर है। सबसे पहले आप देख पाओगे यहाँ पर ये जो, ये तो वर्ल्ड मैप आपको दिख रहा होगा, ये हमारा महान भारत हो गया। उसके बाद यहाँ पर आप इधर आओगे, इधर की साइड साउथ चाइना सी देखने को मिलेगा, पैसिफिक ओशन इधर देखने को मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर पैसिफिक ओशन है, ठीक है, इधर की साइड, इधर आपको जापान देखने को मिलेगा, जापान और इधर पैसिफिक ओशन है इधर की पूरा ये। तो यहाँ पर आपको ये वाला एरिया जो है यहीं पर ये फुकुतोका ओकानोबा ये एक तरीके से वोल्केनो देखने को मिल जाएगा। यही वोल्केनो इरप्ट हुआ है। अब क्वेश्चन यह है ये वोल्केनो कौन सा था, तो यह है सबमरीन वोल्केनो। सबसे पहले क्वेश्चन दिमाग में यही आता है ये सबमरीन वोल्केनो भाई होते क्या हैं। देखो सबमरीन वोल्केनो दुनिया भर में फैले पड़े हैं, हवाई से लेकर इंडोनेशिया, इंडोनेशिया से लेकर आइसलैंड, सब जगह पर हंड्रेड्स ऑफ आइलैंड्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे दुनिया भर में, और एक तरीके से जो कि एक सबमरीन वोल्केनो से बने हैं, ठीक है। सबमरीन वोल्केनो फटता है उसके बाद वो आइलैंड भी बन जाता है वहाँ पर। मैं आपको बताऊंगा एग्जैक्टली प्रोसेस कैसा होता है। तो सबमरीन वोल्केनो एग्जैक्टली जैसा साउंड करते हैं वही है सबमरीन वोल्केनो ओशन के, यानी जो समुद्र है उसके अंदर पाए जाते हैं, ठीक है। और ये भी एरप्ट होते हैं, ये काफ़ी हद तक डिफरेंट होते हैं टेरेस्ट्रियल वोल्केनो से, जो बाकी हमारे सतह पर लैंड पर वोल्केनो होते हैं उनसे काफ़ी अलग अलग होते हैं, आपको ध्यान रखना है। लेकिन यहाँ पर ये भी एक्सप्लोज होते हैं, लेकिन इनका जो एक्सप्लोसिवनेस है वो इतना खतरनाक नहीं होता, यानी जो फटते हैं वो इतना खतरनाक नहीं होता, हालांकि खतरनाक होता है लेकिन इतना ज़्यादा नहीं होता है जिसको हम लोग टेरेस्ट्रियल वोल्केनो से कंपेयर कर सकें। उसके साथ हम लोग बात कर रहे हैं यहाँ पर एक तरीके से, यहाँ पे आपको ये पिक्चर से क्लियर हो जाएगा। ये आप देख पा रहे होंगे ये समुद्र हो गया, ठीक है, ऊपर की साइड, यहाँ पर आपको ये वॉल्केनो दिख रहा है नीचे की साइड, यहाँ पे नीचे मैग्मा हो गया। अब यहाँ पर ये वॉल्केनो एरप्ट हो गया अंदर। अब ये जब वॉल्केनो एरप्ट हो गया, यहाँ से काफ़ी कुछ लावा वावा निकला है, तो यहाँ पर क्या हो गया, इसकी सतह भी जम गई और ये ऊपर आते आते एक आइलैंड भी बन जाता है। तो आपको ध्यान रखना है एक नया आइलैंड इमर्ज हो जाता है। तो यहाँ पर एक नया आइलैंड इमर्ज होकर आ चुका है कौन से वाले एरिया के अंदर, यहाँ पर। तो आपको ध्यान रखना है ये होता है सबमरीन वॉल्केनो।
अब मैं आपको कुछ सिंपल वॉल्केनोज के बारे में बात करता हूँ जो कि हमारी लैंड के ऊपर पाए जाते हैं। सिंपल वॉल्केनोज के ये कुछ क्लासिफिकेशन है, अलग अलग प्रकार के वॉल्केनोज होते हैं। ये सिंपल वाले की बात कर रहा हूँ जो लैंड पर होते हैं। ये क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसमें एक एक्टिव वॉल्केनो होता है, डोरमेंट वॉल्केनो होता है, एक्सटिंक्ट वॉल्केनो होता है। एक्टिव वॉल्केनो जो होता है इसके अंदर जो मैग्मा चैम्बर होता है वो एक्टिव होता है, ये कभी भी फट सकता है और ये रेगुलर फटता रहता है, ठीक है, उसका विस्फोट होता रहता है। उसका जो डॉर्मेंट वॉल्केनो होता है इसमें मैग्मा, जो मैग्मा चैम्बर है वो धीरे धीरे भरता है और ये बहुत कम यहाँ पर एक तरीके से विस्फोट होता है। Extinct volcano inactive member chamber है, मतलब ये विस्फोट ही नहीं होगा, इसके अंदर यहाँ पर आपको मैग्मा कहीं दिखाई नहीं पड़ेगा, ये एक तरीके से डेड वॉल्केनो है। ओके, अब यहाँ पे वॉल्केनो के कुछ कंपोनेंट्स देख लो। ये मैं आपको वही वाला वॉल्केनो बता रहा हूँ जो कि लैंड के ऊपर पाए जाते हैं, ना कि सबमरीन वॉल्केनो। ओके, यहाँ पर ये जो वॉल्केनो है इसके अंदर क्या क्या होता है, आपको मैग्मा देखने को मिलेगा। यही मैग्मा नीचे से प्रेशर लगाता है, प्रेशर लगाने के बाद ये फटता है और आप कह सकते हो यहाँ से बहुत सारी हैजार्डस गैसेस निकलती हैं, H two O, C O two, S O two, यहाँ पर ये सारी गैसेस निकलती हुई नजर आती हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको क्लासिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, अलग अलग चीज़ हैं। यहाँ पे इसको क्रेटर बोलते हैं, इसको लावा बोलते हैं जो निकल कर आ रहा है, ऊपर वाला एरिया जो है ये वाला वेंट बोलते हैं इसको, ये जो बाल ऊपर बादल बन गया ये पूरे के पूरे ऐश के क्लाउड बोलते हैं इसको, ठीक है। पूरा का पूरा आप कह सकते हो यहाँ पर ये राख आ चुका है, उड़ रहा है ऊपर, ये एक तरीके से इस प्रकार से वॉल्केनो एरप्ट होता है। नाउ बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल अगेन एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट होने वाला है और एनवायरनमेंट सेक्शन अगेन आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। यहाँ पर एक स्पीशी के बारे में चर्चा हो रही है। ये बर्ड आप लोग देख पा रहे होंगे, इस बर्ड का नाम है लाथाम स्नाइप। अब लाथाम स्नाइप क्या है, ये क्यों है चर्चा में, आप देख पाओगे। अगेन डाउन टू अर्थ का आर्टिकल है। यहाँ पे चर्चा वही कि ये जो बर्ड है, ठीक है, यहाँ पे जो अर्बन डेवलपमेंट हो रहा है, मतलब कि जो शहरों के अंदर लगातार डेवलपमेंट हो रहा है, इसकी वजह से ये जो लथाम स्नाइप की एक तरीके से प्रजाति है ये काफ़ी हद तक खतरे में देखने को मिलेगी। इनको खतरा पहुँच चुका है। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया की बात हो रही है, ऑस्ट्रेलिया के अंदर ये पाई जाती है। लथाम स्नाइप पहले यहाँ पर जैपनीज स्नाइप के नाम से भी जानी जाती थी, तो आपको ध्यान रखना है, क्वेश्चन आपसे बन सकता है। Latham snipe was formerly known as the Japanese snipe. Japanese snipe के नाम से क्यों जानी जाती थी? क्योंकि जैपनीज जापान के अंदर भी ये पाई जाती है। ओके, अब यहाँ पर इसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। ये जो लथाम स्नाइप है ये एक तरीके से सबसे बड़ा स्नाइप देखने को मिलेगा ऑस्ट्रेलिया के अंदर। ये जो बर्ड है ये सबसे बड़ी है, इसकी आंखें बहुत तेज़ होती हैं, ठीक है। एक तरीके से यहाँ पर ब्राउन कलर की होती है जैसे मैंने आपको बताया, प्लस ब्राउन कलर के इसके फर वगैरह भी देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आप देख पाओगे कुछ इस प्रकार की ये प्रजाति होती है। लेकिन यहाँ पर बात यह है कि इसकी आईसाइट बहुत तगड़ी होती है। स्नाइप का मतलब यहाँ पर इसकी आईसाइट से रिलेट किया गया है। इसकी आईसाइट बहुत तगड़ी होती है, शार्प शूटर है और अपने शिकार को जकड़ लेती है। उसके बाद हैबिटेट की बात करें कहाँ पे पाई जाती है, तो ये जो ब्रीड से ये नॉर्दर्न जापान के अंदर देखने को मिलती है और कुछ यहाँ पे ईस्टर्न रशिया के कुछ पार्ट्स है वहाँ पर देखने को मिलती है, प्लस ऑस्ट्रेलिया के ईस्टर्न कोस्ट में भी देखने को मिलती है। और यहाँ पे जैसे अदर माइग्रेटरी बर्ड्स होती हैं, माइग्रेटरी बर्ड्स वो बर्ड्स होती हैं जो कि लंबा ट्रैवल करती हैं, उसी प्रकार से ये बर्ड्स भी लंबा ट्रैवल करती हुई नजर आती हैं, तो आपको ध्यान रखना है। ओके, अब यहाँ पर जो बर्ड है इनको खतरा क्या है? इनको खतरा यह है हंटिंग होती है इनकी, इनको मार दिया जाता है। हालांकि हंटिंग को लेकर अभी रोका गया है, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने मिलकर एक माइग्रेटरी बर्ड एग्रीमेंट को साइन किया है 1981 में, जिसके थ्रू यहाँ पर इनको स्टॉप, इसकी हंटिंग है उसको रोका गया है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, हंटिंग वगैरह वैसे देखने को मिल रही है, इसकी वजह से और ज़्यादा खतरे में देखने को मिलेंगे। प्लस प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो जो आईयूसीएन की कैटेगरी है, बाय the way IUCN की फुल फॉर्म ज़रूर बताना, मैं आगे फिर से बताऊंगा। आईयूसीएन की फुल फॉर्म आप लोगों को नीचे ज़रूर बतानी है। आईयूसीएन की अंदर ये जो रेड लिस्ट है उसके अंदर लीस्ट कंसर्न कैटेगरी के अंदर यहाँ हम लोग को देखने को मिलता है, तो इसका एक प्रोटेक्शन स्टेटस भी आपको ध्यान रखना है। अगला आर्टिकल एग्रीकल्चर पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर अगेन आता है आपका जीएस पेपर थ्री के अंदर, यहाँ पर चर्चा हो रही है international fund for agricultural development के बारे में। अब ये फंड क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल हो सकता है आपके प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से। अगेन यहाँ पे आप देख पाओगे आईयूसीएन इवेंट के बाद यहाँ पर बोला गया ये जो international fund for agriculture development है ये बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने वाला है हमारे बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो हाल ही में जो international fund for agriculture development है एक तरीके से इसने फोकस किया है थर्टी परसेंट जो क्लाइमेट फाइनेंस है उसके ऊपर, और साथ ही साथ यहाँ पर कोशिश ये करी गई है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर ये सोल्यूशंस लेकर आएँ। प्लस यहाँ पर एक तरीके जो हमारी बायोडाइवर्सिटी है उसको प्रोटेक्ट करा जाएगा इस फंड के थ्रू। अब इस फंड के रिगार्डिंग यहाँ पे हम कुछ और चीज़ें फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन है जो कि पूछी जा सकती है। तो ये जो I F A D है ये एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, ठीक है, इंटरनेशनल लेवल पर यहाँ पर देखा जाता है, और एक तरीके से स्पेशलाइज्ड यूएन यूनाइटेड नेशन की एजेंसी है। उसके बाद इसका मेन काम है जो गरीबी होती है उसको कम करना, ठीक है। बहुत सारे रूरल एरियाज़ आपको देखने को मिल जाएंगे डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर, बहुत सारे गांव वाले एरियाज़ है, वहाँ पर गरीबी को कर, कम करने का काम करता है, लोन्स वगैरह प्रोवाइड करवाते हैं बहुत कम ब्याज के ऊपर, ये काम इनका रहता है। साथ ही साथ यहाँ पर जो वल्नरेबल ग्रुप्स हैं उनके साथ काम कर, जैसे कि फार्मर्स हो गए या बहुत सारे लोग हो गए बहुत पॉवर्टी एरिया के अंदर आ रहे हैं, उन सब के साथ मिलकर ये काम करता है। उसके बाद जो फॉस्टर्स हो गए, फॉरेस्टर्स हो गए, ठीक है, जो यहाँ पे जंगल वाले लोग हो गए, प्लस यहाँ पर पैस्टोरलिस्ट जिसको हम लोग चारवाहे बोलते हैं, फिशरमैन हो गए, स्मॉल स्केल एंटरप्रेन्योर हो गए, इन सब की कहीं ना कहीं हेल्प करता है ये आई एफ ए डी। इसका फॉर्मेशन कब हुआ था तो आपको ध्यान रखना है, आई एफ ए डी को बनाया गया था इसको 1977 में, जो कि आउटकम था वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस ऑफ 1974 का, ठीक है। 1974 में जो वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुआ था, वर्ल्ड फूड कॉन्फ्रेंस, उसी के आउटकम के तौर पर ये international fund for agriculture development को बनाया गया। तो आई एफ ए डी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है तो रोम, इटली के अंदर आपको इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। इसके अंदर मेंबर्स कितने हैं, one seventy seven, one seventy seven member countries हैं। इंडिया इसका मेंबर कंट्री, आपसे घुमा के क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्या इंडिया इसका मेंबर है, बिल्कुल इंडिया इसका मेंबर है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या है, इस फंड का मेन ऑब्जेक्टिव है प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज करना, जो पुअर पीपल हैं उनकी कैपेसिटी को बढ़ाना, प्लस यहाँ पर जो मार्केट पार्टिसिपेशन है उसको इंक्रीज़ करने का फोकस करता है, साथ ही साथ जो एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी है उसको इंक्रीज़ करने का फोकस करता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेन कोशिश यही रहती है, देखो हमारे बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करना प्लस लोगों को सपोर्ट देना। और ये रिपोर्ट पब्लिश करता है, एक तरीके से इसकी एक रिपोर्ट आती है रूरल डेवलपमेंट रिपोर्ट, हर साल ये रिपोर्ट पब्लिश होती है, तो आपको ध्यान रखना है। रिपोर्ट कुछ यहाँ पर चर्चा में आएगी तो मैं आपको डेफिनेटली आपके लिए लेकर आऊँगा। उसके बाद आज का लास्ट आर्टिकल चर्चा करता है इकोनॉमी के पर्सपेक्टिव से। अगेन इकोनॉमी आता है जीएस पेपर थ्री के अंदर। आज के सारे आर्टिकल जीएस पेपर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। छोटे छोटे आर्टिकल्स थे लेकिन ज़बरदस्त थे। अब यहाँ पर आ, मतलब कल संडे भी था तो कल कुछ खास इतने आर्टिकल्स देखने को मिले नहीं थे, तो यहाँ पर उसी की वजह से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आज का सेशन देखने को नहीं मिलेगा। फिलहाल फिर भी कुछ ज़बरदस्त आर्टिकल्स हैं। यहाँ पर चर्चा हो रही है rules for taxing contributions to EPF, जो एम्प्लॉयमेंट प्रोविडेंट फंड है, ठीक है, इसके अंदर पैसा जमा किया जाता है। अब पैसा पहले पैसा जो जमा किया जाता है, अब उसके ऊपर इंटरेस्ट भी मिलेगा, ऑब्वियसली बात है, आप पैसा जमा करो यहाँ पर आपको उसके बदले में ब्याज मिलेगा, लेकिन अब जो ब्याज मिलेगा वो एक टैक्सेबल इंटरेस्ट होगा, उसके ऊपर सरकार टैक्स काट सकती है, सरकार को पैसा कमाना है, ठीक है। और इस चीज़ का अनाउंसमेंट जब बजट को अनाउंस किया गया था तभी कर दिया गया था। ये आर्टिकल आप देख पाओगे न्यूज़ में क्यों है, क्योंकि फाइनेंस मिनिस्टर ने हाल ही में अनाउंस कर दिया, नोटिफाई कर दिया कुछ रूल्स को कि अब जो इंटरेस्ट इनकम होने वाली है ईपीएफ को ऊपर वो टैक्सेबल इनकम होगी। यहाँ पे आप देख पाओगे Indian Express का ये आर्टिकल है, डिटेल में यहाँ पर चर्चा की गई है, तो मैं आपको बताऊँगा, कल का ये आर्टिकल आपको देखने को मिल जाएगा। अब क्या है एम्प्लॉयमेंट, पहले हम लोग देखेंगे एम्प्लॉयज़ प्रोविडेंट फंड स्कीम क्या है, ठीक है, ईपीएफ स्कीम क्या है। ईपीएफ देखो एक ये मेन स्कीम है जो कि employees provident funds and miscellaneous act 1952 के अंडर में आती है। ये जो स्कीम है ना, ये ऑफर करती है इंस्टीट्यूशन को, कुछ प्रोविडेंट फंड्स देती है फैक्ट्री एम्प्लॉयज़ फैक्ट्री एम्प्लॉयज़ के लिए, अदर एस्टेब्लिशमेंट्स के लिए। यहाँ पर ये एक तरीके से इंस्टीट्यूशन को ऑफर करती है। अब यहाँ पे लोग जो है अपना फंड वगैरह जमा करते हैं। अब जो एम्प्लॉयर हो गए, एम्प्लॉय हो गए, हर एक बंदा यहाँ पर कंट्रीब्यूट करता है। 12% तक जो एम्प्लॉयज़ की बेसिक सैलरी है वो यहाँ पर कंट्रीब्यूट कर सकता है, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। और अपर लिमिट इसकी काफ़ी हो सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर ये इस, इसको एक तरीके से आप कह सकते हो बेसिक सैलरी अपनी जो भी है जमा कर सकता है, इसमें कंट्रीब्यूट कर सकता है, उसके बदले में इसको इंटरेस्ट मिलता रहेगा। उसके बाद जो करंट यहाँ पर किन व्यक्ति के लिए कंपलसरी है, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए कंपलसरी है जिनकी मंथली सैलरी पंद्रह हज़ार या पंद्रह हज़ार से कम सैलरी है, तो वो लोग ज़रूर इसके अंदर कंट्रीब्यूट करें, उनको काफ़ी हद तक फ़ायदा होता हुआ नजर आएगा, उनको इसके बदले में इंटरेस्ट मिलेगा, काफ़ी अमाउंट वो लोग कमा सकते हैं। अब इसके बैकग्राउंड के बारे में अगर हम बात करें, फरवरी 2021 की बात है, budget propose the tax exemption. देखो पहले तो यहाँ पर एक तरीके से आप कह सकते हो कि आ, मतलब कि पह, मतलब पहले की बात बता रहा हूँ, अभी यहाँ पर इसको छोड़ो, पहले की बात बता रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या हुआ था, पहले तो टैक्स नहीं लगता था। मान लो आपने कोई पैसा जमा किया, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर बता के समझाता हूँ। जैसे ईपीएफ है, इसके अंदर यहाँ पर एक व्यक्ति है जिसने यहाँ पर अमाउंट कंट्रीब्यूट किया था। अब इसने जो अमाउंट यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया है इसके बदले में यहाँ पर ईपीएफ इसको क्या दे रहा है, ईपीएफ इसको दे रहा है इंटरेस्ट, ठीक है, ब्याज दे रहा है, इसकी इनकम भी जनरेट हो रही है। लेकिन पहले यहाँ पर कोई टैक्स वगैरह जैसी चीज़ नहीं थी, लेकिन अब बजट को अनाउंस किया गया, बजट के अंदर ये बोला गया कि अब यहाँ पर जो ये व्यक्ति कॉन्ट्रीब्यूट करेगा अमाउंट, मान लो 2.5 लाख हो गए, मान लो 2.5 लाख रुपए इसने यहाँ पर ईपीएफ के अंदर कॉन्ट्रीब्यूट करें साल के अंदर, साल के अंदर इसने 2.5 लाख रुपए कंट्रीब्यूट करे तो इसके ऊपर इंटरेस्ट जो मिलेगा वो पूरा इंटरेस्ट इस व्यक्ति का ही होगा। लेकिन ध्यान से सुनना, उसी साल के अंदर अगर इसने 2.5 लाख से ज़्यादा पैसे कंट्रीब्यूट कर दिए ईपीएफ के अंदर, ठीक है, 2.5 लाख से ज़्यादा पैसे कंट्रीब्यूट कर दिए ईपीएफ के अंदर, तो फिर क्या होगा, तो उस अमाउंट के ऊपर जो इंटरेस्ट मिलेगा ना, उस इंटरेस्ट उसके इंटरेस्ट के ऊपर टैक्स काटा जाएगा, वो इंटरेस्ट टैक्सेबल होगा। तो आपको ध्यान रखना है जो कंट्रीब्यूशन है अगर 2.5 लाख से ज़्यादा होगा हर साल, 2.5 लाख से ज़्यादा अगर यहाँ पे कंट्रीब्यूशन होगा ईपीएफ के अंदर, तो क्या होगा, उसके ऊपर जो इंटरेस्ट मिलेगा वो उसके ऊपर टैक्स कटेगा। अदरवाइज अगर आप 2.5 लाख तक का कंट्रीब्यूशन करते हो तो उस पर टैक्स नहीं कटेगा, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो यहाँ पर नए रूल्स क्या बोलते हैं कि अभी यहाँ पे 2.5 लाख किसके लिए दिया गया है, प्राइवेट सेक्टर के लिए बोला गया है, जो प्राइवेट सेक्टर एम्प्लॉयज़ है वो 2.5 लाख कंट्रीब्यूट करें, ठीक है, और 2.5 लाख कंट्रीब्यूट करेंगे तो उनको पूरा इंटरेस्ट मिलेगा, लेकिन 2.5 लाख से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करेंगे तो यहाँ पर जो भी इंटरेस्ट मिलेगा उसके ऊपर क्या किया जाएगा, ब्याज सॉरी टैक्स काटा जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर के लिए 5 लाख रुपए कर दिया गया है, तो आपको ध्यान रखना है। अब जितना भी इंटरेस्ट मिलेगा, इंटरेस्ट ज़्यादा मिलेगा तो ऑब्वियस सी बात है कटेगा भी ज़्यादा, तो यहाँ पर टैक्स का एक, एक तरीके से कटिंग वगैरह देखने को मिल सकती है हम लोग को। ये चीज़ें यहाँ पर अनाउंस करी गई हैं, ठीक है। नोटिफिकेशन मैंने आपको सब कुछ क्लियर कर दिया है, थोड़े से शब्दों में वही चीज़ें यहाँ पर बार बार दोहराई गई हैं। आई होप आप सभी लोगों को ये आर्टिकल अच्छे से समझ में आ गया होगा, ये क्या है चीज़ें। और आज का वीडियो शॉर्ट था लेकिन ज़बरदस्त था, बहुत सारी हमने नई नई चीज़ें यहाँ पर सीखी हैं। और इसके थोड़ी देर बाद द हिंदू का वीडियो अपलोड होगा, उसको जाकर ज़रूर देख लेना। और गाइस अगर आप लोगों को कोई भी अपनी प्रॉब्लम्स होती है, ठीक है, यहाँ पे कोई भी क्वेरीज होती है अपने एग्जाम से रिलेटेड, तो आप लोग जाकर मुझे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इंस्टाग्राम का लिंक दे रखा है, Deepak Yadav Education मेरी आईडी है, वहाँ पे फॉलो कर सकते हो, अपनी जितनी भी क्वेरीज है मुझसे वहाँ पर पूछ सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ आप लोग टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लेना, सारी पीडीएफ्स, द हिंदू का पीडीएफ, वो सारे पीडीएफ्स आपको उस टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती हैं, उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।